हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, सीखने वाले हैं, जानने वाले हैं कुछ नई टेक्निक, कुछ नई जानकारी और कुछ नई डिज़ाइन। तो देखिए मैंने अच्छे से स्क्रैपर से कर लिया है क्लीन साइड का, और बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि हमारी जो ऊपर वाली लेयर है वो क्लीन क्यों नहीं होती। तो आज मैं उनको एक और अच्छी सी टेक्निक बताने वाली हूँ जिससे उनकी जो ऊपर की आइसिंग है ना बहुत अच्छे से क्लीन होगी। तो देखिए मैंने क्या किया, बस एकदम नॉर्मल हाथों से एकदम धीरे धीरे करके उसे क्लीन कर रहा है और बहुत ही ईजिली क्लीन होता है। मैं बहुत धीरे धीरे ही दिखाती हूँ ताकि आपको समझ में आए और आप वैसे ही करके कर पाएँ अपनी केक को क्लीन। तो देखिए मैंने ऊपर ना लीफ वाली जो नोज़ल आती है बड़ी वाली, मैंने वो ली है, क्योंकि लीफ में भी ना दो तरह की नोज़ल्स आते हैं, एक होती है छोटी वाली और एक आती है बड़ी वाली। तो मैंने बड़ी वाली नोज़ल ली है और सिर्फ दो राउंड मैंने लिया है अपने केक के ऊपर और थोड़ा सा उठा के लिया है, मीन्स एक साइड की थोड़ी नीचे रखी थी मैंने और एक साइड की थोड़ी ऊपर रखी थी लीफ की जो शेप है वो, और ऐसे उठा हुआ आ गया। अब हम इसके ऊपर बनाएंगे जो लीफ बनाते हैं ना, बस नॉर्मल सी लीफ आपको बनानी है, नीचे से ऊपर की तरफ खींचना है, बस इतना ही करना है। और लास्ट की जो आप इसकी डिज़ाइन देखेंगे ना, आप सच में हैरान रहेंगे, बहुत ही खूबसूरत लगता है बनने के बाद। तो अगर फटाफट से बनाना हो ना, मीन्स आपके पास टाइम ना हो और जल्दी में कुछ अच्छा बनाना हो, तो आप ये बना के ट्राई कर सकते हैं, सच में आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो मैं इसमें तीन लेयर बनाने वाली हूँ, बस तीन राउंड करने वाली हूँ एक ही डिज़ाइन। फिर बाद में मैं इसे येलो कलर से बीच में फिल करूँगी और बहुत ही प्यारा लगता है ये बनने के बाद। तो देखिए कैसे मैं बना रही हूँ। आप चाहे तो हर बार जैसे आपने एक बार बनाई तो अपनी जो नोज़ल है उसको क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि क्लीन करेंगे तो क्या होगा कि हर बार आपकी अलग फिनिशिंग वाली जो लीफ बन रही है तो फिनिशिंग वाली लीफ बनेगी। तो देखिए मैं हर बार लेने के बाद एक बार उसे क्लीन कर रही हूँ ताकि बिल्कुल अच्छे से वो एकदम क्लीन बने, अच्छी बने और देखने में ना सुंदर भी लगेगी। तो ये देखिए साइड में मेरे केक के साइड में थोड़ी सी क्रीम गिर गई है, इस साइड में आप देख पा रहे होंगे। पर आप जब बनाइए तो बहुत ही ध्यान से बनाइए, सफाई से बनाइए ताकि केक बनने के बाद सुंदर दिखे। तो अगर आपको तो देखिए ये होने के बाद मैंने Whipped Cream में डार्क येलो कलर लिया है, मीन्स जो लेमन येलो कलर आता है ना, मैंने वो लिया है और अच्छे से क्रीम में मिक्स कर दिया। प्रॉपर मिक्स करना है, उसमें कोई वाइट का शेड नहीं होना चाहिए, प्रॉपर येलो होना चाहिए। और देखिए कितना प्यारा येलो कलर आया है। तो ये कलर है लेमन येलो कलर है, जेल कलर है ये, और इसे डाल के अच्छे से मैं इसे फैला लूँगी। आप चाहें तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं। तो मैंने लिया है एक्सरे की शीट और उसी से मैंने अच्छे से बिल्कुल क्लीन कर दिया है। क्लीन हो जाएगी, अगर नहीं भी हुई तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अंदर इसके ऊपर भी हम इसके ऊपर डिज़ाइन कवर करने वाले हैं। तो मैंने उसी से जो पतली पतली लाइन बनाऊंगी ताकि बीच में ना फ्लावर का जो इफ़ेक्ट आता है ना वैसा कुछ आए। जो हम जाली बनाते हैं ना नेट, बिल्कुल नेट ही बनानी है आपको, जैसे मेहंदी में बनाते हैं या फिर ऐसे ही नॉर्मली भी हम ऐसे बनाते हैं जाली, तो वैसे बिल्कुल बनानी है। और देखिए कितना प्यारा लग रहा है, एक फ्लावर का इफ़ेक्ट आ रहा है। तो बिल्कुल जो सनफ्लावर है ना कुछ वैसा ही दिखने वाला है बनने के बाद। तो है ना आसान, कितना आसान है, बहुत ही सिंपल तरीका मैंने बताया है और बनने के बाद बहुत ही प्यारा भी दिखता है। तो ये देखिए मैंने ना उसके डंडियाँ बना रही हूँ, जो उसके ब्रांचेस होते हैं ना वो बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने ग्रीन कलर में थोड़ा सा येलो Whipped Cream आप देख सकते हैं मेरे piping bag में डली हुई है। और बनने के बाद ये ना इसका कलर इफेक्ट होता है, जैसे ग्रीन और येलो का जो कॉम्बिनेशन है वो थोड़ा सा अच्छा दिखता है। तो मैंने पहले ग्रीन लगा दिया है, फिर हल्का सा येलो भी मैं ड्रिप करूँगी और आपको अच्छे से इसकी जो डंडे हैं, जो डंडियाँ हैं उसको अच्छे से बनानी है ताकि वो बनने के बाद ना एकदम लगे कि हाँ सनफ्लावर। अभी देख सकते हो आप ऊपर से नीचे तक का पूरा लुक देखेंगे ना तो आपको थोड़ा थोड़ा ये सनफ्लावर जैसा ही दिखेगा। तो डिज़ाइन फटाफट से बनेगी। अगर आपको फटाफट बनानी है तो ये डिज़ाइन ट्राई करिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, हर बार कुछ नया डिज़ाइन देखने के लिए, कुछ नई टेक्निक सीखने के लिए। तो देखिए मैंने जो वो जिसे मैं बना रही थी piping bag से, जो पूरी उसकी लीफ उसकी ब्रांचेज जो बना रहे थे, उसी से मैं ना ग्रास बना लूँगी साइड में। पूरे केक को आप ऐसे ग्रास से कवर कर दीजिए और बहुत ही प्यारा दिखेगा बनने के बाद। आप ना फ्लावर का कलर चेंज कर सकते हैं, जैसे मैंने वाइट और येलो लिया है तो आप इसकी जगह पिंक येलो ले सकते हैं या फिर कलर कॉम्बिनेशन जैसा आपको अच्छा लगे वैसे ग्रीन येलो ले सकते हैं। पर ये येलो और वाइट का कॉम्बिनेशन थोड़ा ज़्यादा अच्छा दिख रहा था इसलिए मैंने ऐसा बनाया। और बाकी जब आप बनाइए तो आप अपने हिसाब से कलर एडजस्ट कर लीजिए। तो देखिए मैंने साइड में ना कर दी है अच्छे से ग्रास को और मैंने जो पत्तियाँ थी उसके ऊपर वापस से येलो कलर लगा के और थोड़ा सा टूथपिक से उसे और अच्छा उसमें इफ़ेक्ट देने की कोशिश की है ताकि वो और भी सुंदर दिखे। तो केक जब भी आप बनाइए ना तो उसको सजाने की पूरी कोशिश करिए कि आप कैसे अपनी केक को जो डिज़ाइन बना रहे हैं उसे कैसे खूबसूरत दिखा सकते हैं, कैसे आपके जो कस्टमर हैं वो क्या पसंद करते हैं उस हिसाब से भी आप डिज़ाइन बनाने की पूरी कोशिश करिए। जैसे वो फ़ोटोज़ वगैरह दिखाते हैं वैसे भी बनाने की कोशिश करिए और क्या नया देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लेकर आती हूँ, कुछ नया सीखते हैं। So thanks for watching, bye bye.